हेलो दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे SYLLABUS OF PHYSICS FOR BSc 2nd year semester third के लिए। बिल्कुल फर्स्ट ईयर की तरह हमारे पास सेकंड ईयर में भी physics के दो एग्जाम होते हैं और दो ही हमारे पास इसके लिए बुक्स होती हैं। फर्स्ट बुक का नेम हमारे पास रहेगा computer programming and thermodynamics. Second हमारे पास सेकंड पेपर की बुक होगी ऑप्टिक्स। ये जो आप बुक देख पा रहे होंगे ये हमारे पास कॉम्बिनेशन के रूप में आती हैं इन दोनों बुक्स के। तो कुछ इस तरीके से हम SYLLABUS को डिस्कस करते हैं, बट उससे पहले आपको मैं बताना चाहूँगा कि कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ के लिए हम ये SYLLABUS डिस्कस कर रहे हैं। सबसे पहले CBL university Bhiwani, IGU Mirpur Rewari, MDU Rohtak, CRCU Jind, Kurukshetra university में जो सेकंड बुक है ऑप्टिक्स की ये आती है फोर्थ सेमेस्टर में, बाकी फर्स्ट एच टी रहेगी। फिर CDLU Sirsa, Guru Jambheshwar university Hisar और भी जो अन्य यूनिवर्सिटीज आती हैं हरियाणा के अकॉर्डिंग सभी में हमारे पास सेम SYLLABUS फॉलो होगा। अब SYLLABUS को हम चैप्टर वाइज यूनिट वाइज समझें उससे पहले ये समझ लेते हैं कि हमारे पास एग्जाम किस तरीके से किन सेक्शंस में डिवाइड होता है। एग्जाम हमारे पास मेनली थ्री सेक्शंस में डिवाइड होता है, यूनिट 1, यूनिट 2, यूनिट थर्ड। और एग्जाम हमारे पास टोटली 45 मार्क्स का होता है। टोटली इसमें अगर हम बात करें तो 8 क्वेश्चन हमारे पास आते हैं, जिनमें से यूनिट फर्स्ट के अकॉर्डिंग 2 क्वेश्चन आते हैं, कोई भी एक हमें करना होता है। यूनिट सेकंड के अकॉर्डिंग 3 क्वेश्चन आते हैं, कोई भी दो हमें करने होते हैं। इसी तरीके से सेम यूनिट थर्ड के अकॉर्डिंग भी 3 क्वेश्चन आते हैं, जिनमें से कि हमें कोई भी दो करने होते हैं। कुछ इस तरीके से 5 क्वेश्चन हमें करने होते हैं, प्रत्येक क्वेश्चन 9 मार्क्स का होता है। तो इस तरीके से हमारे पास 45 मार्क्स का हमारे पास ये एग्जाम होता है। दोनों ही बुक के लिए पैटर्न बिल्कुल सेम रहेगा। अब फर्स्ट बुक जो हमारे पास है कंप्यूटर प्रोग्रामिंग एंड थर्मोडायनेमिक्स, इसके SYLLABUS को हम डिस्कस करते हैं। तो फर्स्ट यूनिट के अकॉर्डिंग हमारे पास आते हैं पहले ये 3 चैप्टर। कंप्यूटर प्रीलिमिनर्स, इसमें हमारे पास बेसिक कंप्यूटर की जानकारी होंगी कि आउटपुट, इनपुट या जो भी अन्य जानकारी होती है कंप्यूटर की उसी तरीके से। फिर सेकंड हमारे पास आता है फोर्ट्रान प्रोग्रामिंग। अब ये फोर्ट्रान क्या है, यहाँ पर फोर्ट्रान हमारे पास एक कंप्यूटर की लैंग्वेज है जिसके अंतर्गत हम प्रोग्राम करना सीखते हैं। अब किसी भी प्रोग्राम को हम कर रहे होते हैं किसी भी लैंग्वेज के साथ, तो उसकी हमारे पास कुछ एप्लीकेशंस होती हैं कि किस तरीके से हमारे पास इसमें कांस्टेंट यूज होंगे, किस तरीके से हमारे पास इसमें फ्लो चार्ट होगा, किस तरीके से इसका एल्गोरिथम होगा, कौन-कौन से हमारे पास इसमें रूल होंगे, कौन-कौन से कैरेक्टर हमें यूज नहीं करने हैं, किन-किन बातों का हमें प्रोग्रामिंग करते हुए ध्यान रखना है। तो ये सब हम इसके अंतर्गत समझते हैं। और इसी का सेकंड पार्ट हमारे पास है एप्लीकेशन ऑफ फोर्ट्रान प्रोग्रामिंग। काफ़ी इजी चैप्टर रहेगा हमारे पास। यहाँ से हमारे पास फर्स्ट यूनिट कवर हो जाती है जिसके अंतर्गत आते हैं हमारे पास 2 क्वेश्चंस। फिर हमारे पास सेकंड यूनिट हमारे पास है, इसके अंतर्गत हमारे पास फर्स्ट चैप्टर है लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। सेकंड फिर हमारे पास है entropy and liquefaction of gases. यहाँ से हमारे पास सेकंड यूनिट कंप्लीट हो जाती है। यहाँ से हमारे पास आएंगे 3 क्वेश्चन एग्जाम में। फिर थर्ड यूनिट हमारे पास है Clausius heat equation and phase diagram. इससे नेक्स्ट हमारे पास है थर्मोडायनेमिकल फंक्शंस एंड रिलेशंस। यहाँ से हमारे पास यूनिट जो हमारे पास थर्ड होती है वो हमारे पास कंप्लीट हो जाती है, जिसके अंतर्गत हमारे पास आएंगे बिल्कुल सेकंड की तरह ही 3 क्वेश्चंस।
तो कुछ इस तरीके से ये हमारे पास SYLLABUS था फर्स्ट बुक के लिए। काफ़ी ईजी बुक है ये। यहाँ से देखो फर्स्ट जो यूनिट है ये तो हमारे पास बनती है कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के लिए, और फिर इसका सेकंड पार्ट हमारे पास आता है थर्मोडायनेमिक्स का, जो कि हम इलेवंथ क्लास में भी पढ़ते हैं। तो ये चार यूनिट आती हैं इस थर्मोडायनेमिक्स के अकॉर्डिंग, जिनमें से हमारे पास फोर क्वेश्चन बनते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमें करना होता है इस सेक्शन के अंतर्गत, ठीक है। फिर कुछ इस तरीके से अब हमारे पास हम समझते हैं सेकंड बुक जो हमारे पास है ऑप्टिक्स, इसके SYLLABUS को। देखो यहाँ पर लिखा गया है ऑप्टिक फर्स्ट। अब जो ऑप्टिक्स सेकंड होगा वो हम समझेंगे फोर्थ सेमेस्टर में, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर ऑप्टिक फर्स्ट लिखा गया है। फिर देखिए इसके अंतर्गत हमारे पास यूनिट आती है। फर्स्ट यूनिट के अंतर्गत हमारे पास पहले दो चैप्टर आएंगे, Fourier series and its application, फिर फोरियर ट्रांसफॉर्म्स। इनमें हम मेनली सिग्नल्स और वेव के बारे में स्टडी करते हैं। फोरियर सीरीज के अकॉर्डिंग हम स्टडी करते हैं पीरियोडिक सिग्नल्स को, और जो हमारे पास फोरियर ट्रांसफॉर्म होता है इसके अकॉर्डिंग हम स्टडी करते हैं नॉन पीरियोडिक सिग्नल्स को। तो कुछ इस तरीके से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी ईजी चैप्टर हैं। काफ़ी दोस्त क्या करते हैं कि इनको नहीं करते, इनको कर लेते हैं, क्योंकि ये उन्हें हार्ड लगते हैं। तो इनकी मेरी कोशिश रहेगी कि इन पर मैं ज़रूर आपके सामने वीडियो अपलोड करूं। फ़िलहाल मैं इनके ऊपर ही वीडियो बना रहा हूं, और किसी चैप्टर पर वीडियो अपलोड हो या ना हो, बट इनके ऊपर मैं ज़रूर करना चाहूँगा। फिर देखिए हमारे पास सेकंड जो यूनिट है इसके अकॉर्डिंग हमारे पास चैप्टर आते हैं ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स फर्स्ट, फिर इसी का second part geometrical optics second, जिसको कि कहा जाता है शॉर्टकट में अब्रेशंस। अब्रेशंस हमारे पास एक तरीके के डिफेक्ट होते हैं, जैसे कि कोई लेंस हम ले रखा है, यहाँ पर कोई लेंस है, इस पर हम पैरेलल जो रे हैं लाइट की उस, उसको फॉल करवाते हैं, और जो इमेज हमारी बनेगी किसी की तो यहाँ पर बनेगी, किसी की यहाँ पर बनेगी, किसी की यहाँ पर बनेगी, मतलब कि एक तरीके से हमारे पास वो फिक्स नहीं होगी। उसी को हम कहते हैं, जिस तरीके से हमारे पास कोई डिफेक्ट आ जाता है इमेज में, उस इमेज के ही डिफेक्ट को हम कहते हैं एब्रेशंस। तो इसमें हम एब्रेशंस को समझेंगे, स्फेरिकल एब्रेशन, क्रोमेटिक एब्रेशन और इसके अन्य पार्ट्स को। लास्ट वन जो यूनिट है यूनिट नंबर थर्ड, इसके अकॉर्डिंग हमारे पास केवल एक चैप्टर आता है इंटरफेरेंस ऑफ लाइट, या फिर इसको कह सकते हैं हम डिवीजन ऑफ वेव फ्रंट। इसके अकॉर्डिंग हमारे पास हम ये समझते हैं कि लाइट का इंटरफेरेंस किस किस तरीके से होता है। तो लाइट का इंटरफेरेंस तो हमारे पास एक ही कंडीशन में होगा, जब हमारे पास दो कोहेरेंट सोर्स होंगे तभी हम लाइट को इंटरफेरेंस करवा सकते हैं। अब ये दो कोहेरेंट सोर्स हमारे पास किस किस तरीके से उत्पन्न होंगे, इन्हीं से रिलेटेड हमारे पास कुछ मेथड्स हैं जो कि हम इस चैप्टर में पढ़ते हैं। तो कुछ इस तरीके से इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट मेथड हमारे पास रहेंगे जो कि हमने कुछ ट्वेल्थ में भी पढ़े हैं और कुछ हम पढ़ेंगे इस बुक के अंतर्गत। यहाँ पर देखिए जो हमारे पास दोनों पेपर्स के अकॉर्डिंग SYLLABUS है, यूनिट वाइज इसके हाईलाइटेड टॉपिक यहाँ पर बताए गए हैं। तो इनको तो हम समझ ही लेंगे आने वाली वीडियोज़ में और डिस्कस भी करेंगे प्रत्येक यूनिट के प्रत्येक चैप्टर के टॉपिक्स को वन बाय वन। तो वीडियो को फिलहाल ज़्यादा लंबी न करते हुए यहीं पर हम समाप्त करते हैं। वीडियो को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।